मोबाइल से वीडियो की सेटिंग पर सूट करें फ्रेंस बहुत से लोगों के पास केमरा नहीं होता है मोबाइल फोन ही होता है और वो चाहते हैं कि हम अपने मोबाइल फोन से ही हम अपनी वीडियो को सूट करें बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने मोबाइल फोन का यूज करके अपने वीडियो को सूट कर रहे हैं और बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने मोबाइल फोन से अपनी वीडियो को सूट करने के लिए क्या करते हैं अपने mobile को उठाते हैं, mobile phone में camera आपको open करते हैं, और video recording वाले option पे जाकर recording स्टार्ट कर देते हैं, record कर लेते हैं, record करने के बासे जब video देखते हैं, तो भाई, परिसान हो जाते हैं, क्योंकि उनको quality नहीं मिल पाती है, जो ओ चाहते हैं, क्यों नहीं मिल पाती हैं, वहीं आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, कि आपको अगर जो quality आप चाहते हैं, अपने mobile phone से, वह आपको कैसे मिलेगी, तो भाई, इस वीडियो को देखना, ध्यान से देखना, इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूँ, कि कौन सी setting पे करके आपको अपनी वीडि का phone है, आपको अपने phone में camera app को open कर लेना है, जो company की तरफ से by default camera app है, उसी को open करना है, ना कि कोई आपको other install करके open करना है, ठीक है, जैसे यह open हो जाएगा, आपके सामने कुछ इस तरीखे का interface आजएगा, अलग-अलग phone है, अलग-अलग लिखा हुआ है, जो interface अन अलग-अ तरीके से आता है, बड़ setting जो है ना, same ही राता है, ठीक है, setting आपका same ही राता है, तो setting पर ध्यान देना है, ना कि interface पर, interface अलग हो सकता है, किसी-किसी phone में अलग होता है, उपर नीचे setting हो सकता है, लेकिन setting आपको जो मैं बताने वाला हूँ, वो सभी phone में मिल जाएगा, चा वीडियो को ध्यान से देखना है, एक creator के लिए बहुत important है, अगर आप creator नहीं हो, वैसे entertain करने के लिए वीडियो suit करते हो, तो भाई आप by default setting पर suit कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन creator के लिए वीडियो खास तोर पर बना रहा हूँ, सबसे पहले camera आप open कर लेना है, अब आपको आजाना है वीडियो पर, वीडियो पर आने के बाद से आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस है, अभी मैंने back camera open कर रखा है, इसलिए आप लोग को कुछ नहीं दिख रहा है, देखिए, back camera open किया हूँ, तो कुछ नहीं दिख रहा है, और यहाँ पर मैं आपको समझा सको, इसलिए मैं by camera किया हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, आपके सामने जैसे वीडियो वाला option पर आएंगे, तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आजाएगा, अब यहाँ पर आप देखेंगे, तो three line दिखेगा, यानि setting वाला option मिलेगे यहाँ three line पर क्लिक करेंगे, तो setting हमारा open हो जाएगा, यानि आपको अपने phone में camera वाला जो video recording है, उस पर क्लिक करना, उसके बाद से setting पर क्लिक कर देना, अब जैसे ही setting पर क्लिक करेंगे, अब जो भी आपका by default अगर कुछ setting किये होंगे, तो setting दीखेगा, नहीं किये होंगे, तो company की तरब से by default जो setting रहेगा, वो आपको यहाँ पर दीखेगा, जैसे कि मेरे में देख सकते हैं, यहाँ पर company की तरब से by default यहाँ पर setting जो है, वही है, मैंने कुछ इसमें setting नहीं किया है, अब जो करने वाला हूँ, वो अब आपको ध्यान से यहाँ पर देखना है, सबसे पह रखना है, ठीक है, आपको यह ध्यान रखना है, अगर आप चाहते हो, कि आपकी वीडियो की साही छोटी हो, और quality अच्छी हो, तो भाई यहाँ पर थोड़ा सा आपको मेनेच तो करना पड़ेगा, साही थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है, बात समझना, अगर quality च ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, यह नहीं कि आपको बहुत आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको नॉर्माल ही जाना पड़ेगा, सारा कोछ एकदां, फिट हो जाएगा, मस्त हो जाएगा, ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर जो setting है, setting पर आ जाना है, उसके बास यहाँ पर आपको regulation दिखेगा, यह regulation होता क्या है friends, regulation जो है न वालाव आपकी जो नहीं हम बोलते हैं, भाई आपकी वीडियो कौन सी है, कौन सी format में है, कौन सी quality में है, तो हम बोलते हैं, 4K में हैं, या MP4 में हैं, ऐसे हम बोलते हैं तो वहीं होता है, तो ओ हम यहाँ पर 1080P जो है या एक फोरके है ऐसे पूछते हैं न किसी से तो वहीं चीज है तो यहां पर हम देखो हमको यह बाइडिफोल 1080P और 30 fps fps जो होता है ना हमारे वीडियो fps का मतलब यह होता है कि हम जो माल यह एक सेकंड में हमने कोई काम 60 बार किया और एकी सेकंड में कोई काम हमने 30 बार किया तो अब जो हमने 60 बार किया और जो 30 बार किया तो उसमें देखिए अब तो एक सेकेंड पूरा मैने जोगा टाइम ना तो वहीं चीज यहां पर fps का होता है यानि अगर आपकी फोन में 60 fps रहेगा तो वह उतना ही फोटो क्लिक करेगा यानि वीडियो को अच्छे से दिखाएगा उसमें जर्क नहीं दिखेगा आपको जैसे वीडियो को आप करेते हैं तो आप जब आप वीडियो सुट करेंगे तो आपकी वीडियो एकदम सी स्मूथली दिखेगा यानि आपको रुक रुक के जो नजर आ रहा था 30 fps पे ओ नजर आप नहीं आएगा क्योंकि इसमें आपको एक ही सेकेंड में 60 फोटो आपको देखने को मिले और एक ह सेकेंड में आपको यहाँ पे मिला था 30 फोटो तो इसलिए इसमें जर्क है आपको यानि थोड़ा थोड़ा आपको रुक रुक के देखने वाला सीन देख रहा था ठीक है और जब 60 fps पे करेंगे 1080p 60 fps तो आपकी वीडियो स्मूथ ने दिखेगी अब ये देखिए है तो यहाँ पे मैं रिक्मेंड करूंगा कि आप अगर बैट के भी सूट करें क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग बैट के भी वीडियो सूट करते तो अपने हाथ को इधर उधर चिडियो की तड़ा मतलब डूलाते रहते भाई हिलाते डूलाते रहते हैं तो आपको यह स्मूथनेस दीखे मतलब जर्क नजर ना है उसमें सैकी जो होता है ना रुक रुक के और उसमें नजर ना है तो आप टेनेट इपी सिस्टी एपिस ए सेटिंग कर लेना ठीक है अब उसके बास से बात यहाँ पर फोर के भाई देखो फोर के अगर मालो आपको दस सेकेंड सेकेंड तीस सेकेंड एक मिनट की कोई सीनेमेटिक सोट लेना है ठीक है सीनेमेटिक वीडियो के रियेटर हो तो आप 4 shorten पर जा सकते हो वैसे आप सूट करेंगे न तो आपकी वीडियो उतना मज़ा नजएगा ठीके अगर आप रख के कहीं सिनेमेटिक सूट ले रहे हैं एकदम से स्लो मूवमेंट में तो आपका 4K 30 fps पे वीडियो एकदम मस्ट सूट होगा तो यह सिनेमेटिक लोगों के लिए और यह जो है जो पर फ्रिंट्स यह तो setting होगी उसके बास यहाँ पर नीचे देखेंगे एंगल मिलता है किसी में वाइड एंगल मिलता है किसी में नॉर्मल ही रहता है और किसी में मतलब नॉर्मल के बाद आप आगे बढ़ते जाएंगे जैसे 1X हो गया 2X हो गया 3X हो गया 10X 2 बहुत सरे X होते जाएंगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे ठीक है मतलब जिस तरीके का आपका फोन अगा उसी तरीके से बढ़ते जाएंगे तो अगर आपके फोन में यहाँ ब्लोगिंग करते हैं तो आपको नॉर्मल पे अपनी वीडियो को नहीं सुट करना जैसे कि हमारे फोन में व वीडियो को सूट करेंगे न अपने हाथ में अपनी फोन को सूट करेंगे तो ऐसा लगे दूर से अपनी वीडियो सूट कर रहे हैं अगर के आप呢 वान बं पे when uncle करेंगे तो आप की वीडियो कहीं पर भी सूट कर रहे हो नॉर्मल सूट कर रहे हो तो आप वन पर करके सूट कर सकते हो अगर कोई टुटोरियल वीडियो जिसमें चलना नहीं है बस कम ही चलना है बस सूट करना है टुटोरियल वीडियो तो आप नॉर्मल पर क्यूंकि इसमें एरिया दिखाने की कोई जर फ्रंट यूज़ करें या हे भाय की उज़िए देखो भय ईजो बाय केमरा होता है ना इस केमरा की अपश्य बहुत हाई होता है एजो है बहुत ही मस्ट इसको हम ok यानि सहीं कहेंगे इसको हम best कहेंगे अब हम जब अपनी वीडियो को सूट करेंगे तो हम क्या करेंगे वीडियो सूट करने के लिए देखो भाई बहुत से लोग करते हैं कि हम फ्रंट केमरा से अपनी वीडियो को सूट करते हैं या बहुत से लोग हमको कमेंट करते हैं कि भाई अपनी वीडियो को जो आपने सूट किया है फ्रंट केमरा से सूट किया है नहीं अब वीडियो को सूट करने के बाद से यहाँ पी एक चीज और हम आपको बता देता हूँ जो काफी मस्त है बहुत से लोग गलती करते हैं देखो अगर आप कहीं ऐसे जगह पे अपनी वीडियो को सूट कर रहे है जहां पे आपको जैसे लाइट कहीं है अगर आप थोड़ा म मूब करते हैं तो क्या होता है कि आपकी फोकस जो हती है न धीरे धीरे कभी एकदम से फोकस ब्राइटनेस बढ़ जाती है कभी कम हो जाती है कभी ज्यादा हो जाता है तो इस सेच्वेशन में फ्रेंड आपको देखें जहां पी अगर कहीं खड़े हो कि अपनी वीडियो को सूट करें और आप इधर उदर मूब करें और आपकी ब्राइटनेस कम और ज्यादा होती है ठीक है तो उस सेच्वेशन में आपको करना क्या अपनी वीडियो पे जहां पे भी आपको लोकेशन अपनी फोटो को देख लेना है और इस तरीके से अपनी वीडियो में उस उस स पर आपने फोन में और देख लेना अच्छा सीन जब आपकी वीडियो में क्लियर से सब दीखे तो वहाँ पर उगली प्रेस करके रखना अपने केमरे में और उसके बास लॉक कर देना एक्सपोजर अब यहां पर क्या होगा फ्रेंड्स की आपकी लाइटनेस जितना पर लॉ वाला सिस्टम नहीं उचकर नहीं तो आपकी वीडियो क्या होगी भाई कि अगर आप कहीं एक लोकेशन से किसी दूसरे लोकेशन पर जाओगे तो जब आपकी वीडियो सूट होगी तो वहाँ पर क्या होगी अगर माली कोहीं आपने किसी ऐसे लोकेशन पर थे जहां पर अ सिस्टम नहीं उज़ करना, अगर आप कहीं एक जगा पर खड़े हो के सूट करते हो, तब इस exposure को लोग करके अपनी वीडियो को सूट करना, ठीक है, अगर आप cinematic लेते हो, ठीक है, cinematic वीडियो रिकोर्ड करते हो, सूट करते हो, उस situation में आप लोग वाले option का उज़ कर सकते हो, क्यों कि इसमें हमको थोड़ा सा movement करना पड़ता है, ज्यादा नहीं करना पड़ता है, इसमें हमको exposure की कोई हो, और हमको पता रहता है कि हाँ, हमको किस-किस location पर सूट करने, तो वहाँ पर हम exposure को लोग करके सूट कर सकते हैं, cinematic के लिए, लेकिन blogger हो, तो आपको यह लोग व जो आपने setting रखा, तो आपने recording करते समय, वह recording वाला setting है, same apply आपको export करते समय, आपको मिलता है, वहाँ पर manually आपको set कर लेना, और फिर अपने gallery में save करना है, अगर same नहीं करेंगे, low कर देंगे, तो आपकी video quality फिर से बेकार हो जागी, और आपको high भी नहीं करना है, क्योंक आपको कि यहाँ में कहुंगा कि लकडी को आप इतना बड़ा कर दो, लकडी कर दो कर दो गेगे, नहीं हो पाएगा, तो आप 2 इंच मत किजेगा, अगर 2 इंच करेंगे, तो उसको पूरा बरबाद करना, मतलब बरबाद ही हो जाएगा, समझो, आपका बेकार हो जाएगा तो वही चीज़ है आपका जिस resolution में suit हुआ है उसी resolution में आपको edit करके export भी करना है आपकी video quality एकदम powerful होगी high quality एकदम pro level की होगी उसके बाद से comment करके बताना आपकी video मतलब जो मैंने बता है इसको apply करके suit करके बताना कि आपकी video किस quality में suit हुई अच्छा हुई है कि नहीं हुई भाई वीडियो पसंद दे हो तो like करना, share, connect, प्यारा सा comment करना चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को all praise कर लेना और ऐसे knowledge, जनकारी, tips, tricks के बारे में जानना चाहते हो तो भाई comment करके बताना आगे video बना के बताता रहूंगा ठीक है फिर मिलते एकले वीडियो में तब त पिर एकले के बत्राओणा और हुदॉ के करना और हुद्वरिय हुदु आध सिला झालो फमें तो वीडियो में णातोड़ में एम सम्झाल का कर-दो तो वीडियो थाप website बताश कर दो उनकार और हो जिए हो एम हैसाना रहुदॉवरी उनन्स आटार